तो हाँ भाई करें शुरू। तो आज की इस वीडियो के अंदर हमारे पास है Samsung A55 और कमेंट में काफी ज्यादा लोगों ने बोला कि भाई इसका रिव्यू लेके आओ, क्योंकि इसके अंदर मिलता है Exynos का प्रोसेसर फिर से। तो यहाँ पर अभी 1480 मिलता है इस फोन के अंदर। तो मैंने इसे काफी लंबे टाइम यूज करा फोन को जब से आया है। तो आज की इस वीडियो के अंदर सारे डाउट क्लियर कर दूंगा मैं जो भी आपके Exynos को लेकर है। तो वीडियो पूरी देखना शुरू से लेकर एंड तक, और चैनल पर पहली बार है चैनल सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि एक मिलियन की फैमिली हम कंप्लीट करने वाले हैं। अब देखो इसके अंदर Exynos 1480 जो प्रोसेसर मिलता है 1380 के कंपैरिजन में इंप्रूव्ड प्रोसेसर है, क्योंकि यहाँ पर जीपीयू, सीपीयू, एनपीयू सब चीजें इंप्रूव करी गई हैं। और जो इसका स्कोर भी आया ना एन टू टू में निकल के, वो भी सात लाख था। अब यहाँ पर स्कोर तो ठीक है, लेकिन लास्ट ईयर क्या था, जब भी मैं एन टू टू रन करा रहा था फोन का टेम्परेचर फिफ्टी फिफ्टी टू आराम से टच कर रहा था। लेकिन इस बार इस फोन का जो टेम्परेचर है दो तीन बार एन टू टू रन कराने के बाद भी फोर्टी टू डिग्री रहा। और इसके पीछे रीजन सिंपल सा है, क्योंकि जो फोन के अंदर वेपर चैम्बर सिस्टम है ना कूल करने के लिए, वो बड़ा यूज करा है और हीट ट्रैप भी नहीं हो रही है फोन के अंदर। तो यहाँ पर हीट डिसिपेशन काफी सही है फोन का, और इस बार कोई भी हीटिंग इश्यूज नहीं है जब भी आप कोई हैवी टास्क करोगे। इवन लास्ट ईयर जब मैंने कैमरा ऐप ओपन करी थी, फोर के फाइल रिकॉर्ड करी थी, फोन उबल जा रहा था। लेकिन इस बार भाई ऐसा कोई भी सीन नहीं है इस फोन के साथ, काफी अच्छे से हीट कंट्रोल कर रहा है बाकी दूसरे टास्क में भी। लेकिन फिर से बात आती है यहाँ पर गेमिंग की। अगर आप स्मूथ सिक्सटी एफपीएस में गेम प्ले करना चाहते हो वहां पर ठीक है, अगर तीस मिनट से एक घंटे गेम प्ले करोगे fifty five to sixty FPS का गेम प्ले आपको आराम से मिल जाएगा, आप आराम से कैजुअल गेमिंग कर सकते हो इसके अंदर। लेकिन उससे ऊपर वाली सेटिंग्स में अगर आपको गेम प्ले करना है तो सिर्फ 45 एफपीएस का ऑप्शन मिलता है, जिसमें मेरे को लगता है कि इसे अपडेट की जरूरत है, क्योंकि A54 भी उठाओ ना जिसके अंदर 1380 प्रोसेसर मिलता है, वहां पर आपको ज्यादा सेटिंग्स अनलॉक मिलती है। तो अभी इसमें अपडेट आएगी, उसके बाद मेरे को लगता है बाकी की सेटिंग्स अनलॉक हो जाएंगी। तो यहाँ पर कुल मिलाकर इसकी जो गेमिंग परफॉर्मेंस है उन लोगों के लिए जिनको कैजुअल गेमिंग करनी है तीस मिनट से एक घंटे के लिए, उनके लिए ये फोन ठीक है, आपको करा देगा। बाकी देखो नॉर्मल टास्क ये फोन अच्छे से हैंडल कर लेता है। बैकग्राउंड में कितनी भी ऐप रखोगे इसका जो रैम मैनेजमेंट है वो भी मेरे को ठीक लगा है, कोई जिटरिंग कोई लैग नहीं है। उसके पीछे रीजन है क्योंकि जो वन यूआई की इन्होंने अभी एनिमेशन इंप्रूव करी है ना, वो भी इस फोन के अंदर साफ नोट होती है। अब मेरे को सॉफ्टवेयर की जो एक सबसे बड़ी एडवांटेज लगती है ना इस फोन के साथ, वो बताता हूँ, क्योंकि इससे पहले जितने मैंने फोन चलाए आईकू, वीवो, नथिंग का, उन्हें जब मैं कार से कनेक्ट करता हूं अपने, तो भाई फोन या तो पूरा बंद हो जाएगा, मतलब उसकी स्क्रीन ब्लैक हो जाती है, या फोन कनेक्ट करते काफी ज्यादा जिटर मारता है। भले ही वहां पर 144 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट मिलता है, लेकिन चलता वो 60 हर्ट्ज में ही है। लेकिन इसको जब मैंने कनेक्ट करा, मैंने एक तो काफी टाइम कनेक्ट करके रखा, यहाँ पर कोई भी जिटरिंग कोई भी फ्रेम ड्रॉप नहीं देखने के मिला, काफी स्मूथ यूआई परफॉर्म करता है। और लंबे टाइम तक कार से कनेक्ट करने के बाद भी जो Exynos के साथ पहले प्रॉब्लम होती थी कि एक तो हीटिंग इश्यूज और दूसरा भाई बैटरी ड्रेन, वो भी सीन यहाँ नहीं है। काफी अच्छे से इन्होंने हीट कंट्रोल करा और बैटरी ड्रेन भी नहीं है कार से कनेक्ट करके रखोगे फोन को उस टाइम पर भी। और सेम मैंने एस फोर के टाइम पर भी आपको बताया था, जिसके अंदर Exynos मिलता है। तो यहाँ पर भाई एक्चुअली Exynos के साथ ये जो दो इशू थे ना, एक तो हीटिंग का और दूसरा बैटरी ड्रेन का, वो एक्चुअल में अब फिक्स करता जा रहा है सैमसंग। बाकी देखो सैमसंग ने इस फोन के अंदर काफी कम प्री इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन दिए हैं और इतने टाइम मैंने वीवो और आईक्यू के फोन चलाए ना, वहां पर जो वी स्टोर एप्लीकेशन मिलती है वो सर में दर्द कर देती है नोटिफिकेशन देते देते, तो उसे अंदर से टर्न ऑफ करना पड़ता है। बट अच्छी बात यह है कि यहाँ पर ऐसी कोई भी फालतू की एप्लीकेशन नहीं मिलती और जो है प्री इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन जिन्हें आप यूज नहीं करना चाहते, जैसे कि मैं डेली हंट नहीं करता तो मैं इसे जाके अनइंस्टॉल कर दूंगा, आराम से हो जाएगी। बाकी इसके अंदर भाई गुड लॉक का ऑप्शन मिलता है क्योंकि सैमसंग की ए सीरीज है। गुड लॉक का फायदा यह है कि आप अपने हिसाब से कस्टमाइजेशन कर सकते हो, वो भी सैमसंग की खुद की एप्लीकेशन के साथ, कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन यूज करने की जरूरत नहीं है। जैसे कि मैं यहाँ पर गेम प्ले कर रहा था, मेरे को देखना था कितने एफपीएस शो कर रहा है, तो यहाँ पर मैंने गेम प्लगइन से एफपीएस मीटर डाउनलोड करा और इसमें डाला, फिर पता लग गया। इसी तरीके से आप अपनी मर्जी से कस्टमाइज कर सकते हो और गुड लॉक में एक्चुअली काफी सारे ऑप्शन है कस्टमाइजेशन के लिए। बाकी भाई ए सीरीज के अंदर नॉक्स सिक्योरिटी तो मिलती है, जिसका फायदा मेरा ये है, मैं काफी साल से सैमसंग के फोन यूज कर रहा हूँ और पर्सनली उसके अंदर मैं अपने क्रेडिट और डेबिट कार्ड डाल के रखता हूँ। एक तो नॉक्स सिक्योरिटी की वजह से सेफ रहते हैं और दूसरा उन्हें यूज करना कन्वीनियंट हो जाता है, मेरे को अलग से क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड लेकर घूमने की जरूरत नहीं है क्योंकि सैमसंग वॉलेट में ही ऐड हो जाते हैं ना। अब इस फोन के साथ एक फायदा मेरे को और लगा, जैसे कि इसके अंदर ई सिम मिलती है चालीस हजार रुपए में। इससे पहले मैं अल्ट्रा यूज कर रहा था, तो जब मैंने डेटा उससे इसके अंदर स्विच करा ना तो मेरी ई सिम भी ऑटोमेटिकली आ गई इसके अंदर। अब मेरे को उसे पहले फिजिकल सिम में कन्वर्ट कराने की जरूरत नहीं पड़ी, तो ये वाली एडवांटेज भी लगी मेरे को इसके साथ। हालांकि ये सिर्फ एयरटेल की ई सिम में होता है। अब आपके दिमाग में एक क्वेश्चन होगा, भाई सैमसंग एस सीरीज की तरह इसके अंदर भी कोई एआई फीचर है? तो यहाँ पर आपको गैलरी में काफी सारे एआई एनहेंस्ड फीचर मिल जाते हैं। जैसे कि आपने कोई पोर्ट्रेट फोटो क्लिक करी है तो बैकग्राउंड इफेक्ट्स को आप चेंज कर सकते हो, यहाँ तक कि कोई सब्जेक्ट को इरेज करना है वो भी किया जा सकता है। और जब भी अपोजिट लाइट फोटो क्लिक करते हैं ना तो हेजी फोटो आ जाती है, तो इससे आप रिफ्लेक्शन भी कट कर सकते हो। तो ये कुछ फीचर्स हैं इसके अंदर एआई के। अब बात करते हैं इसके बेजल और चिन की। अब वैसे तो इसका screen to body ratio on paper improve करा और मैंने प्रॉपर ऑफलाइन स्टोर में जाके A54 से कंपेयर भी करा। एक्चुअली इसके चिन और टॉप बेजल का साइज कम हुआ है और फ्रंट से देखने में साफ नोट होता है। लेकिन अभी भी मैं ये कहूंगा कि अगर और थोड़े कम होते ना और ज्यादा बढ़िया लगता फोन फ्रंट से। खैर यहाँ पर फोन फ्रंट से काफी सुंदर लग रहा है और साइड का फ्रेम जो मेटल का दिया है इसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी है। और जैसे मैं फोन को विदाउट स्क्रीन गार्ड और कवर चला रहा हूँ ना तो मेरे को ये थोड़ा सा कभी कभी शार्प फील होता है, लेकिन मैक्सिमम लोग स्क्रीन गार्ड और कवर लगा के फोन चलाते तो उस टाइम पे आपको कोई भी ऐसी प्रॉब्लम फेस नहीं करने के लिए मिलेगी। और जैसे मैंने विदाउट स्क्रीन गार्ड और कवर फोन चलाया ना तो यहाँ पर जो इस बार विक्टस प्लस प्रोटेक्शन है तो उसका भी टेस्ट हो गया और मेरे को कोई भी स्क्रैचेस नहीं मिली है फोन पे। तो नो डाउट यहाँ पर इन हैंड फील और बिल्ड लास्ट जनरेशन कंपैरिजन में इसके अंदर इंप्रूव करी है और काफी लोगों ने तो इसे एस ट्वेंटी फोर प्लस भी समझा। इवन हमने जब ऑफलाइन जाके टेस्ट करा ना तो ये ऑलमोस्ट सेम साइज का और सेम लुक के फोन है, बस एस ट्वेंटी फोर प्लस थोड़ा सा पतला फोन है इसके कंपैरिजन में। बाकी यहाँ पर फ्रंट पे चले तो डिस्प्ले की बात कर लेते हैं। एमोलेड पैनल मिलता है full H D plus one twenty hertz refresh rate के साथ, जिसको आप जब एडेप्टिव पर चलाओगे तो मैक्सिमम एप्लीकेशन 120 हर्ट्ज पे चलेंगे और जब नहीं चलाओगे तो 60 हर्ट्ज पर ऑटोमेटिकली स्विच हो जाएगा, जिसकी वजह से बैटरी कंजप्शन भी बचती है। और H D R ten plus display तो लास्ट टाइम भी थी, ये भी है, तो आप ओ टी टी पर भी एच डी आर के अंदर कंटेंट स्ट्रीम कर सकते हो। बाकी जो कंटेंट क्वालिटी है डिस्प्ले की भाई वो सही लगी मेरे को।
वाइब्रेंट कलर है, यहाँ पर एचडीआर के टाइम पर सोलह सौ निट्स की पीक ब्राइटनेस आती है, कलर्स एक्यूरेसी अच्छी है, कोई टिंट नहीं है डिस्प्ले के अंदर। यहाँ तक कि जो आउटर विजिबिलिटी है डिस्प्ले की उसमें भी मेरे को कोई शिकायत नहीं मिली है। काफी ब्राइट डिस्प्ले है इसकी, अपने कॉम्पिटिटर को सीधा टक्कर देती है। बाकी कंटेंट देखते हुए जो स्टीरियो स्पीकर है उसकी क्वालिटी भी अच्छी है, जो कि इस सेगमेंट के कुछ फोनों के अंदर तो मिलता ही नहीं है। फिंगरप्रिंट सेंसर दिया है इस फोन के अंदर, क्योंकि एमोलेड पैनल है जिसकी स्पीड और रिकॉग्निशन है तो तेज, लेकिन एनिमेशन इसे हल्का से स्लो फील कराती है। तो अगर आपको ये भी फास्ट करना है तो एनिमेशन जाके अंदर से ऑफ कर देना, उसके बाद ये भी फास्ट फील होगा। और जैसे इस फोन को मैं काफी टाइम से चला रहा हूं, तो होली के टाइम पर भी चलाया था मैंने, फिंगर्स मेरी हल्की सी वेट थी, उसके बाद भी इसने अनलॉक कर दिया था फोन। और होली के टाइम पर भी आप इस फोन को इसलिए यूज कर सकते हो क्योंकि I P sixty seven rated है, तो पानी वानी जाने से ही बचा लेगा। अब उस चीज की बात करते हैं जो मेरी फेवरेट रही थी ए फिफ्टी फोर के अंदर भी, इसके अंदर भी है, वो है कैमरास। अगर आप एक एंड्रॉइड फोन ढूंढ रहे हो इस प्राइस सेगमेंट में वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए, तो आप इसकी तरफ जा सकते हो, क्योंकि फोर के थर्टी एफ पी एस के जो ऑप्शन मिलता है फ्रंट बैक वीडियो रिकॉर्डिंग में, उन दोनों के अंदर ही आपको अच्छी स्टेबलाइजेशन मिल जाती है, अच्छी डेप्थ मिलती है, अच्छी डिटेल मिलती है। क्योंकि इस प्राइस सेगमेंट के दूसरे फोन जैसे कि वीवो वगैरह हैं, उनके अंदर आपको फोर के का ऑप्शन भले ही मिल जाता है, लेकिन स्टेबलाइजेशन नहीं मिलती, और वहां पर जो एक्सपोजर शिफ्ट की प्रॉब्लम है वो भी काफी बार नोट करने के लिए मिलती है। तो इसकी जो वीडियो रिकॉर्डिंग है वो मेरे को काफी इंप्रेसिव लगी है। एंड सैमसंग की जो ऑडियो क्वालिटी है वीडियो रिकॉर्डिंग के टाइम पे वो भी भाई बेस्ट है। बाकी बैक कैमरा की फोटोज वाइब्रेंट निकल कर आती हैं, काफी अच्छा डेप्थ ऑफ फील्ड मिलता है, लाइट कंट्रोल अच्छा है, अपोजिट लाइट भी काफी अच्छे से परफॉर्म कर देता है। और यहाँ पर टू एक्स डिजिटल या फोटो क्लिक कर सकते हो इसके अंदर, जिसकी डिटेल्स मेरे को ठीक लगी हैं। लेकिन पोर्ट्रेट मोड के टाइम पे ये है कि वन एक्स में काफी अच्छा ब्लर लेता है। अब ये जो डिजिटल टू एक्स है ना, ये पोर्ट्रेट के अंदर भी काम करता है तो बढ़िया लगता है, बट जो नॉर्मल पोर्ट्रेट फोटोज हैं वो काफी शानदार आती है निकल के। एज डिटेक्शन अच्छा है, लाइट कंट्रोल अच्छा है, अपोजिट लाइट भी बहुत बढ़िया परफॉर्म करता है। इवन जो लो लाइटिंग परफॉर्मेंस है वो भी मेरे को ठीक लगी है इस फोन की। बाकी यहाँ पर जो फ्रंट कैमरा है इसकी डिटेल्स अच्छी है, लाइट कंट्रोल अगेन यहाँ पर अच्छा है, डेप्थ अच्छी मिलती है पोर्ट्रेट मोड के अंदर, एज डिटेक्शन अच्छा है। बट मेरे को फ्रंट कैमरे में जहां लगा ये इंप्रूव होना चाहिए वो ये है, जब भी कोई रेड पार्ट आते हैं जैसे कि लिप्स हैं उसको ये हल्का सा ब्राउन कर देता है, तो सैमसंग को ये फिक्स करना होगा अपडेट देने के बाद। तो आई होप कि इसकी जल्दी अपडेट मिल जाए। बाकी सैमसंग का जैसे कि ultra wide angle camera sensor famous है, तो यहाँ पर भी काफी अच्छी फोटोज निकल कर आती हैं अल्ट्रा वाइड सेंसर की। एक तो फील्ड ऑफ व्यू ज्यादा मिलता है, डिटेल्स अच्छी उठाता है, कोई भी हेजीनेस नहीं है साइड साइड में, और लाइट कंट्रोल वगैरह भी अच्छा है इसके अल्ट्रा वाइड सेंसर का। बाकी इस फोन का अपना फेवरेट पार्ट बता देता हूं, जो कि Exynos का हमेशा एक वीक पॉइंट रहा है, वो है बैटरी। यहाँ पर पांच हजार एम एच का बैटरी मिलता है, बट दुखद बात यह है कि 25 वोल्ट की चार्जिंग मिलती है और बॉक्स के अंदर चार्जर भी नहीं है, जिसकी वजह से अगर आप इसे 25 वोल्ट से चार्ज करोगे तो ये फोन एक घंटे 20 मिनट में चार्ज होता है। लेकिन मैं जैसे 80% ही चार्ज करता हूं फोन को, तो करीब करीब 50 मिनट में ये फोन कंप्लीट चार्ज होता है। बट यहाँ पर जो बैटरी बैकअप है इस प्राइस सेगमेंट का वन ऑफ द बेस्ट है। इसका आइडियल बैटरी ड्रेन भी अगर आप वाईफाई या इंटरनेट से कनेक्ट करके रखते हो ना फोन को, तो भी 3% का ही है। और अगर आप एक नॉर्मल यूजर हो तो आराम से आपको ये फोन 24 घंटे में ही चार्ज करना होगा। लेकिन अगर आप इस फोन को रगड़ रगड़ के भी यूज करोगे तो भी ये 7 से 8 घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम आपको आराम से दे देगा।
तो यहाँ पर सैमसंग ने एक्चुअली इंप्रूव करी है जहां पर Exynos पीछे हुआ करता था, जैसे कि बैटरी ड्रेन या हीट कंट्रोल। तो ये था मेरा एक्सपीरियंस इस फोन के बारे में। बाकी यहाँ पर चार साल की मेजर अपडेट और पांच साल का सिक्योरिटी पैच तो मिलता ही है। तो यहाँ पर जितने मैंने इस फोन को यूज करा, मैं ये चीज कह सकता हूँ, जिनको एक अच्छा फोन चाहिए with good build, good cameras, good battery backup और एक अच्छा सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस भी चाहिए और आपका बजट पैंतीस हजार रुपए, क्योंकि आफ्टर ऑफर ये फोन अंडर थर्टी फाइव थाउजेंड आता है, तो वो लोग इस फोन की तरफ जा सकते हैं। बाकी आप अपना एक्सपीरियंस बताना अगर आप इस फोन को यूज कर रहे हो कि आपका और मेरा एक्सपीरियंस सेम रहा या नहीं। सो दैट्स इट गाइस, मिलते हैं जल्दी कूल और एक्साइटिंग वीडियो में। तो जब तक के लिए जो मन में गाइस वो करे, to watch your heart feel, stay tuned with HFV Unbox guys, bye.